Hello everyone, welcome to academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। आप लोगों को बता दूं, B.ed वाले कैंडिडेट के लिए आवश्यक सूचना जारी कर दी गई है। आप लोगों को पता होना चाहिए, मत जो आप लोग के सुप्रीम कोर्ट है उनके द्वारा जो एक फैसला सुनाया गया था कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती में जो है B.ed वालों की जो है प्राथमिकता नहीं दी जाएगी, उन्हीं के लिए आप लोग बता दूं, उन्हीं के लिए आवश्यक सूचना है। जितने भी बीए कैंडिडेट हैं इसको जरूर देखें और केवीएस के लिए खासकर केंद्रीय विद्यालय के लिए आवश्यक सूचना जारी की गई है। सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। साथ साथ आप लोग बता दूं, mptet जो आप लोग को वर्ग 3 का जो भर्ती मध्य प्रदेश में चल रही है उसके लिए भी सूचना है। 14 तारीख को जो सुनवाई होनी थी उसके लिए बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है कि जो है अब मध्य प्रदेश में 14 सितंबर को जो उसका फैसला सुनाया जाएगा उस पर भी जो अपडेट होगी इसमें वीडियो में आप लोग को बताया जाएगा। तो ठीक है, तो चैनल पर पहली बार आए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए जानते हैं न्यूज़ क्या है। आप लोग बता दूँ, इसमें जो है बहुत सारे आर्टिकल इसके ऊपर पब्लिश किए गए। ये भोपाल समाचार का आर्टिकल है। KVS PRT 2023 का जो पब्लिश किया गया है नोटिफिकेशन, B.Ed वाले कैंडिडेट के लिए आवश्यक सूचना जारी कर दी गई है। एक मिनट पहले खबर है 13 सितंबर की, आप लोग देख सकते हैं। माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार प्राइमरी टीचर कैटेगरी में B.Ed कैंडिडेट को अयोग्य घोषित कर दिया गया है। ध्यान दीजिएगा, बहुत बड़ी खबर है। इस पर छत्तीसगढ़, बिहार में ऑलरेडी इस पर रोक लगा दी। प्राइमरी टीचर जितने भी भर्ती हैं उस पर रोक लगा दी है। D.Ed वालों को प्राथमिकता दी जा रही है। इसके चलते केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा द्वारा की जा रही प्राथमिक शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में उम्मीदवारों को अपनी योग्यता का संशोधन करने का अवसर दिया गया है। जितने भी बीए कैंडिडेट हैं यदि D.Ed किए हैं तो उनको संशोधन करने का अवसर दिया है। किसके द्वारा? एक केंद्रीय विद्यालय के संगठन के द्वारा जो दिया गया है। यदि आप लोग भर्ती होना चाहते हैं उसमें तो आप अपने योग्यता में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में संशोधन कर सकते हैं। एक बार और मौका दिया गया है, क्वालिफिकेशन अपडेट कर सकते हैं। उल्लेखनीय है कि यदि किसी कैंडिडेट को B.Ed के साथ साथ डीएलएड की भी किया है, डिप्लोमा भी किया है, तो केंद्रीय विद्यालय संगठन केवीएस ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपनी क्वालिफिकेशन अपडेट कर सकता है। यानी जिन कैंडिडेट B.Ed के साथ साथ D.Ed या डीएलएड भी किया है वे कैंडिडेट अपने क्वालिफिकेशन अपडेट कर सकते हैं। केवीएस 2022 पीआरटी उम्मीदवारों के लिए महत्वपूर्ण सूचना है। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने केंद्रीय विद्यालय केवीएस 2022 में पीआरटी के लिए आवेदन किया है, केंद्रीय विद्यालय संस्थान जो होता है संगठन जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर दिनांक 13 सितंबर 2023 प्रातः से 17 सितंबर 2023, ध्यान दिया लास्ट डेट जो है 17 सितंबर 2023 बारह उनसठ तक रिक्वायरमेंट पोर्टल पर अपनी क्वालिफिकेशन अपडेट कर सकते हैं। गौरतलब है कि एडवर्टाइजमेंट नंबर 16 2022 के अनुसार यदि क्वालिफिकेशन दिनांक 26 अक्टूबर 2000 तक पूर्ण कर पूर्ण की हुई है तो हुई होनी चाहिए। कब तक? 26 अक्टूबर 2022 तक क्वालिफिकेशन जो है पूर्ण होनी होनी चाहिए, तभी आप लोग को यह एजुकेशन क्वालिफिकेशन सही मानी जाएगी। अब देखो, जो आप लोग को वर्ग 3 की न्यूज़ है, कल एक वीडियो अपलोड की गई थी। आप लोग को वर्ग 3 की जो न्यूज़ है, जो डीएलएड वाले हैं वो ऑलरेडी कहाँ पहुँच चुके हैं, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में पहुँच चुके हैं। अब 14 सितंबर यानी कल आप लोगों को इस पर सुनवाई होने वाली है कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट भी सुप्रीम हाई कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट को बदल नहीं सकता, उसी पर सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर ही स्टे रहता है या कुछ अलग फैसला सुनाता है, इस पर देखने वाली बातों की मध्य प्रदेश हाई कोर्ट या मध्य प्रदेश सरकार इस पर क्या विचार करती है। जो भी अपडेट होगा आप लोगों को बता बता दिया जाएगा। फिलहाल जो B.ed वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए सबसे बड़ी खबर, बुरी खबर है मध्य प्रदेश में, खासकर सभी जगह उनको डीएलएड वालों को इस पर प्राथमिकता दी जा रही है। किसके लिए? डिप्लोमा वालों को प्राथमिकता दी जा रही है। जो भी आप लोग की राय है, जो भी डीएलएड, बीएडएल, बीएड, D.Ed और B.ed वाले देख रहे हैं, अपनी अपनी राय जो है कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। खासकर मध्य प्रदेश और राजस्थान, बिहार, छत्तीसगढ़, जहाँ जहाँ पर प्राथमिक प्राथमिक शिक्षक भर्ती जो है प्रक्रिया चल रही है। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।